Welcome back to my kitchen. आज हम बनाने वाले एक साग का भाजी। ये साग को हम लोग बोलते हैं BATHUA SAAG. तो ये साग इसको ऐसे चुनते हैं जैसे कोई अगर डंठल आप ले लेते हैं, एकदम ऊपर वाला जो मतलब एकदम टेंडर है, मतलब एकदम बूढ़ा नहीं, सख्त नहीं हो गया है, नरम सा है, वही वाला पार्ट हम लेते हैं, नीचे का हिस्सा और नहीं लेते हैं। तो वही हमने पहले ऊपर वाला पार्ट थोड़ा सा चुन लिए, पहले वो सारे साग चुन लेंगे, फिर धो के साफ़ करके पानी को झड़ाने देंगे। और कढ़ाई पे हमने डाल दिया है सरसों का तेल टू टीस्पून। उसको गर्म होते ही उसमें डाल देंगे पाँच फोरन, थोड़ा सा या तो काला ज़ीरा भी आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा ये जैसे भुन जाए उसमें हम डाल देंगे BATHUA SAAG. तो ये साग पहले से आप पानी झरा के रखिएगा ताकि ये जल्दी से बने, क्योंकि साग बनने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता। यहाँ पर तो पकाने का कुछ है नहीं, वो दो तीन मिनट चलाने से ऐसे ही वो गल जाता है। तो साग मैंने सारे दे दिया है। अभी इसमें डालते हैं स्वाद अनुसार नमक और उसी के साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी। यहाँ पे ज़्यादा नमक ना दीजिएगा, ध्यान रखिएगा साग दिखने में जितना ज़्यादा लग रहा है अभी उतना ज़्यादा लास्ट में रहेगा नहीं, एकदम थोड़ा सा बनने वाला है। तो नमक बहुत ही कम दीजिएगा क्योंकि ये कम होने वाला है। देखिए जितना अभी दिख रहा था अभी उतने से कितना कम हो गया, मतलब जितना था अगर फाइव पार्ट था उसका एक पार्ट बन चुका है। तो इसको अब अच्छी तरह से थोड़ा सा चला लेंगे, फ्लेम हाई रखिएगा, धीमे ना कीजिएगा, नहीं तो यहाँ पर बहुत सारा पानी आने का चांसेस है। तो इसी तरह से थोड़ा सा कुक कर लेंगे हम लोग। अभी देखिए यहाँ पर ऐसे भी पानी हम लोग झरा के दिए थे, फिर भी बहुत सारा पानी है, तो फ्लेम एकदम पूरा हाई कर दीजिए ताकि ये जो पानी यहाँ पर है ये सारे के सारे पानी सूख जाए। और जैसे ही सूख भी जाएगा हम लोगों का साग भी बन जाएगा। इसी पानी में थोड़ा सा आप चला लीजिएगा तो उसी तरह उसके अंदर कुक होते होते जैसे पानी भी सूखेगा और साग भी हम लोगों का पक जाएगा। तो जैसे वो पक जाएगा उसको थोड़ा सा चला लीजिएगा सूखे में, तो बस बन गया आप लोगों का BATHUA SAAG. तो देख ही सकते हैं जैसे कि पानी बहुत सारा था, पानी सारे के सारे सूख गए और इसी को अभी वही हम चला ले रहे हैं। और इसको इस तरह से फ्राई कीजिएगा क्योंकि इसको मैंने बारीक बारीक नहीं काटा, जैसा हमने चुने थे वैसा ही रखा हुआ है। लंबा लंबा इसको खाने में भी अच्छा लगता है। अगर आप चाहें तो इसको बारीक बारीक काट सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है, बारीक बारीक करके भी काट सकते हैं। तो ये फ्राई हम लोगों का हो चुका है। तो साग is ready to be serve. गर्मा गर्म चावल या रोटी से आप खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आज का रेसिपी था BATHUA SAAG। आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप कौन से देश से मेरे चैनल को देख रहे हैं हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नया और सिंपल रेसिपी के साथ। Till then bye bye and take care.